कहिए कैसे हैं आप? सेल्फ मेड महिला कैसे बने? Self made, वाह, self made बनने में ना एक अपना ही मज़ा है। self made बनने में एक अलग ही खुशी है। और ये बात ना मैं अपने एक्सपीरियंस से कह रही हूँ, अपने एक्सपीरियंस से। होता क्या है कि जैसे ना एक अलग ही लेवल की सेटिस्फेक्शन होती है। भाई हम अपने खुद बॉस है ना, हमारे ऊपर कोई डिक्टेट करने वाला नहीं है। हमें पता है हमें क्या करना है, हम उस हिसाब से चलते हैं। फिर इसी के साथ साथ जैसे फाइनेंशियली हम फ्री होती हैं। जब हम self made होंगी, हम फाइनेंशियली फ्री होती हैं, तो एक अलग ही तरह का कॉन्फिडेंस आता है, बहुत फ़र्क पड़ता है। अच्छा, इसी के साथ साथ हमें वैल्यू भी मिलती है, लोग हमारी रिस्पेक्ट भी करते हैं, फिर हमें देखकर लोग इंस्पायर भी होते हैं, हमें देखकर लोग प्रेरणा भी लेते हैं और हमारी तरह बनने की कोशिश करते हैं। तो अच्छा लगता है ना, एक अलग ही तरह की खुशी होती है ना। और अच्छी बात ये भी है कि आप भी बन सकती हैं self made महिला। अब आप ये जानना चाह रही होंगी कि बताएं कैसे बने, तो वो मैं बताती हूँ, पर वो बताने से पहले ना एक बात मैं आपसे जानना चाह रही हूँ। क्या आप मेंटली मतलब तैयार हैं, मानसिक रूप से तैयार हैं कि हाँ हाँ मैंने बनना है, मैंने बनना है self made महिला? क्योंकि ये बात देखिए मैं किस लिए कह रही हूँ, क्योंकि जब हम self made के ऊपर काम करना शुरू करेंगे ना, तो हमें अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। थोड़ा सा जो आराम तलबी है उससे बाहर निकलना पड़ेगा। फिर हम जितना काम करते हैं, जितनी मेहनत करते हैं, उससे थोड़ी सी और ज़्यादा करनी पड़ेगी और लगातार करनी पड़ेगी। तो अगर आपको लगता है कि हाँ बस मैंने अपना दृढ़ निश्चय कर लिया, इरादा कर लिया, पक्का इरादा कर लिया कि हाँ मैंने तो self made महिला बनना ही है, एट एनी कॉस्ट, चाहे कुछ हो जाए, बस अब मैं तैयार हूँ, मैंने लाइफ में कुछ करना है, कुछ बनना है, तो फिर आप कर सकती हैं, बिल्कुल कर सकती हैं। देखिए भाग्य बदल जाता है अगर इरादे मजबूत हो, वरना किस्मत को दोष देते देते तो जिंदगी निकल जाती है। तो इरादा मजबूत, दृढ़ निश्चय, हाँ मैंने करना है, मैंने बनना है। देखिए सिंपल सी बात है, सीढ़ियाँ उनके लिए बनी है जिनको छत पे जाना है। मेरी नज़र आसमान पे है, मुझे अपना रास्ता खुद बनाना है। अब बात आती है, अब बात आती है कि कैसे।
तो सबसे पहले आपने अपने अंदर टटोलना है क्या कि मेरे अंदर प्लस पॉइंट क्या है, मेरे अंदर खास बात क्या है। हर किसी में होती है खास बात। जैसे आप ये सोच रही हैं कि आ, मैं कुकिंग बहुत अच्छी करती हूँ, ठीक है, या मैं राइटिंग बहुत अच्छी, मतलब लिखने में बहुत अच्छी हूँ, कहानियाँ कविताएं बहुत अच्छी लिखती हूँ, या मैं सिंगिंग में बहुत अच्छी हूँ, या अगर मैं कोई ऑनलाइन कोर्स करूँ, कुछ सीखूँ, मैं कंप्यूटर का जैसे मुझे बहुत इंटरेस्ट है, मैं अगर वो सीखूँ तो मैं बहुत कुछ कर सकती हूँ और बहुत कुछ सिखा भी सकती हूँ अगर मैं सीख लूँ तो, वो मेरी बहुत इच्छा है। मतलब ये आपके मन में इस तरह के विचार चल रहे हैं। तो एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि आप ना टाइम लीजिए, बेशक समय लीजिए, पर एक चीज़ होनी चाहिए, एक चीज़। क्योंकि क्या होता है, दो नावों में पैर रखेंगे तो क्या होगा, अंजाम आपको पता है। कहीं ऐसा ना हो जाए कि jack of all trades master of none, कभी ये हाल ना हो जाए। तो आप सोचिए कि क्या ऐसी चीज़ है, किस चीज़ में मेरा बहुत इंटरेस्ट है, किस चीज़ में मेरा बहुत मन लगता है और मैं इस चीज़ में बहुत अच्छी हूँ। और एक चीज़ और कि जब आप सोच रही हैं ना, तो ये नहीं है कि मैं दूसरे से पूछ लूँ, अपनी सहेली से पूछ लूँ या मेरा जो रिश्तेदार है उससे पूछ लूँ। आपसे बेहतर आपको कोई जानता है? कोई नहीं जानता, आपको खुद पता है। तो अपने आप से पूछना है। और ये भी नहीं है कि सोच रही हैं जी दो दो तीन तीन महीने चार चार महीने में सोचे जा रही हैं सोचे जा रही हैं, ये भी नहीं होना चाहिए। उसको सोचिए, मतलब टाइम लगाइए और उसको मतलब अपना एक विजन क्लियर कीजिए कि मैं क्या चाहती हूँ। बहुत ज़्यादा सोचने में टाइम भी मत वेस्ट करना कि बस सोचते जा रहे हैं सोचते जा रहे हैं, ये फिर टाल मटोल हो गई कि हाँ हाँ मैं बनना तो चाह रही हूँ, समझ नहीं आ रहा, तो ये भी नहीं होता। ये तो अंदर से एक समझ लीजिए एक आग होती है, एक जुनून होता है कि मैंने ये करना है, मैंने ये करना है, मैंने ये बनना है। तो ऐसे सोचने में टाइम नहीं। फिर हम क्या करते हैं, औरों को बता देते हैं कि भाई मैंने तो ये सोचा है, मैं ये बनूंगी। उससे क्या होता है, देखिए एकदम से सबको बता देंगे, फिर क्या होता है लोगों की एक्सपेक्टेशंस बहुत बढ़ जाती हैं, फिर वो बार बार पूछेंगे अरे क्या हुआ। जैसे किसी ने कहा कि मैंने तो अपना चैनल खोलना है और देखना एक महीने में तो एक लाख पहुंचा दूंगी सब्सक्राइबर, वो हुए दस हज़ार भी नहीं। फिर लोग तो आपको पता ही है, जैसे टॉन्ट करेंगे ऐसे, हाँ भाई क्या हुआ, कितने सब्सक्राइबर हुए, कितने व्यूज़ चल रहे हैं भाई आजकल, तूने तो ऐसे कहा था। फिर बहुत हर्ट होता है, दुख होता है, तो हम कहें किस लिए। खामोशी से काम करते जाइए ना, चुपचाप। वो कहते भी हैं ना, मेहनत इतनी खामोशी से करो, इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। तो सफलता को शोर मचाने दो, आप पहले से हल्ला मत मचाओ।
ठीक है ना? फिर पेशेंस, पेशेंस तो मान के चलिए बहुत ज़रूरी है। भाई आपने सोच लिया आपने क्या करना है, किस डायरेक्शन में काम करना है और उस तरफ आप लग गए, जुट गए। फिर पेशेंस, पेशेंस नहीं होगी तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। वो इसलिए कि एकदम से सब कुछ नहीं हो जाएगा। मतलब आज मैं ये सोच रही हूँ कि मैं तो ये कर लूँ वो कर लूँ, नहीं हो पाएगा। तो अगर मेरे पास पेशेंस होगी तो मैं उसको बिल्कुल सहजता से लूँगी कि चलो कोई बात नहीं, कर रहे हैं हम, होता जाएगा होता जाएगा, चिंता की बात नहीं है। जहाँ इम्पेशेंट हो गए वहाँ पे फिर हम हमारे काम में ब्रेक लग जाएगी। तो पेशेंस रखनी है और हिम्मत नहीं हारनी। मैं आपको अपना ही एक एग्जाम्पल बताती हूँ। जैसे मुझे राइटिंग का बहुत शौक था, तो मैं नेशनल डेलीज़ में, मैं 2000 से भी पहले की बात कर रही हूँ, मैं आर्टिकल्स भेजती थी, कहानियाँ भेजती थी। अच्छा कितनी बार होता था, कितनी बार होता था, धन्यवाद सहित करके वापस आ जाती थी। तो उस समय अगर मैंने पेशेंस नहीं रखी होती, मुझे लगा होता कि अरे ये तो रचनाएं मेरी, मेरी कहानियाँ कोई पसंद ही नहीं कर रहा, वापस आ जाती हैं, तो मैं शायद राइटर भी नहीं बन पाती। जो आज की डेट में मेरी 10 किताबें पब्लिश हो चुकी है, शायद वो नहीं हो पाती। तो मैंने लिखना जारी रखा। अच्छा, फिर इसी के साथ साथ हिम्मत बनाए रखी, हिम्मत, जैसे पेशेंस तो रखी है, हिम्मत भी, हिम्मत नहीं हारना। मतलब जहाँ पर कुछ नेगेटिव लगे, देखिए थकना तो अलाउड होता है, आप थक गए आप आराम कर लो, लेकिन हारना अलाउड नहीं है। लगातार कोशिश करनी है, लगातार। अब कई बार क्या होता है कि कुछ अच्छा नहीं हो रहा तो घबरा मत, अपने आप से बात करनी है, तू चिंता मत कर, सब ठीक हो जाएगा। मैं आपको फिर अपना एग्जाम्पल बताती हूँ कि जैसे जब धीरे-धीरे मेरे आर्टिकल्स पब्लिश होने शुरू हो गए, मैं अलग-अलग जगह भेजती थी, पब्लिश होने लगे, तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आना शुरू हो गया। फिर मैंने ना कोशिश की, जैसे बच्चों की मैगजीन्स होती हैं, जैसे लोटपोट हो गई, चंपक हो गई, तो लोटपोट में तो मेरे आर्टिकल्स, कहानियाँ छपनी शुरू हो गई, लेकिन चंपक में नहीं छपी। मैं कितनी भेजी वहाँ पे कहानियाँ, बहुत भेजती थी, लगातार भेजती रही, पर चंपक में नहीं छपी। तो मैंने ये नहीं सोचा कि मैं तो लिखना ही बंद कर देती हूँ। मैंने अपने आप को ना चैलेंज किया कि इसमें मैं छपवा के ही दिखाऊंगी, चाहे कुछ हो जाए, मैं खूब मेहनत करूंगी, मतलब चंपक के हिसाब से, मतलब मैं कुछ ना कुछ ऐसा करूंगी कि मेरी कहानियाँ इसमें आए, मेरे आर्टिकल्स इसमें आए। चैलेंज किया मैंने और मेरे आर्टिकल्स उसमें आए चंपक में। तो कहने का मतलब यही है, देखिए आप किसी भी फील्ड में काम कर रहे हैं, आपने कोई भी फील्ड चुनी है ना, एक तो आपने पेशेंस रखनी है, बहुत ज़रूरी है, हिम्मत नहीं हारनी।
हिम्मत को बना के रखना है। जहां ज़रूरी हो खुद को आपने चैलेंज करना है। जो खुद को चैलेंज करते हैं ना, वही खुद को चेंज भी करते हैं। हाँ, कई बार ये भी होता है मन बहुत उदास हो जाता है, मूड ऑफ हो जाता है, तो it's okay, it's okay to not to be okay. सही है, कोई बात नहीं। बस एक काम ये करना है कि एक तो उस चीज़ को पकड़ के नहीं बैठ जाना, नहीं मैं कुछ नहीं कर सकती, मतलब नेगेटिव थिंकिंग ये नहीं आनी चाहिए मन में। और अगर आपको रोना आ रहा है, आपको गुस्सा आ रहा है, आप चीख लीजिए, चिल्ला लीजिए, रोना आ रहा है रो लीजिए। मैं भी बहुत बार रोती थी, उसमें क्या है, जब हमारे हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, हमारे आर्टिकल्स वापस आ रहे हैं, तो दुख नहीं होता था, रोना नहीं आता था, पर कोई बात नहीं, फिर तो अगले ही पल आंसू पोछे, चल कोई बात नहीं, उठ, तू कर सकती है, शाबाश, चल मैं तेरे साथ हूँ, अपने आप अपने आप से बात कर। बहुत फर्क पड़ता है, बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है इस चीज़ का। बस जो हमें नहीं करना, हमें उम्मीद नहीं छोड़नी, मतलब सब होगा, सब बहुत अच्छा होगा। देखिए, हर रास्ते में कोई ना कोई परेशानी होती है, ऐसे ही हर परेशानी का कोई ना कोई रास्ता होता है। सिंपल सी बात है। ये राहें ले ही जाएंगी मंजिल तक। कभी सुना है अंधेरे ने सवेरा ना होने दिया? सुना है कभी? लगातार मेहनत करते जानी है और खुद से पॉजिटिव बोलना है। अच्छा, जो हमारा सर्कल है वो भी पॉजिटिव हो। मतलब कई बार होता है कि इस तरह के लोग होते हैं कि हमें, अरे छोड़ना, तू क्या करेगी, तू रहने दे। जैसे चैनल शुरू किया यूट्यूब, किसी लेडी ने, अरे रहने दे, तू क्या करेगी, तेरे से नहीं हो पाएगा, तो हाँ मुझसे नहीं हो पाएगा, ये सोच। तो इस तरह के जो नेगेटिव लोग हैं ना, उनसे तो बना के रखिए दूरी, आप उनको इग्नोर कीजिए, उनको अवॉइड कीजिए। और जो आपके मतलब पॉजिटिव माइंडसेट के लोग हैं ना, उनकी कंपनी में ज़्यादा रहिए, जो आपको समय समय पर अप्रिशिएट भी करते हैं, जो आपको आपको समय समय पर एनकरेज भी करते हैं, आपको मोटिवेट भी करते हैं। और आपको लगे कि आपके आजू बाजू कोई है ही नहीं ऐसा, सारे नेगेटिव भरे हुए हैं, सारे गलत बोलते हैं, कोई मुझे आगे बढ़ने नहीं दे रहा, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आप वीडियोस देखिए, मोटिवेशनल वीडियोस देखिए, जैसे सक्सेस स्टोरीज होती है ना, इन्होंने कैसे किया, ये अपनी लाइफ में आगे कैसे बढ़े, इन्होंने किस तरह से प्रॉब्लम्स को फेस किया, इस लेडी के जैसे तीन चार बच्चे थे फिर भी इसने पढ़ाई की, ये एक नामी गिरामी प्लेयर बन गई, ये कैसे किस कैसे किया इसने, मतलब अपनी प्रॉब्लम्स को कैसे फेस किया, ये देखेंगे ना तो हम में भी एक अलग ही तरह की एनर्जी आएगी। मन में ये आएगा जब ये कर सकती है तो मैं क्यों नहीं कर सकती।
ये सोच होनी चाहिए आपकी, ये सोच होनी चाहिए। बस लोगों की बातों में आकर अपना फोकस चेंज नहीं करना, इस चीज़ का ध्यान रखना है। मतलब जिस दिन से चली हूँ मंजिल पर नज़र है, इन आंखों ने कभी मील का पत्थर नहीं देखा। बस मैं फोकस्ड हूँ, मैंने क्या करना है, मैंने क्या बनना है। देखिए जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे ना, काम करते जाएंगे, करते जाएंगे, वैसे वैसे आगे रास्ते भी बनते जाएंगे। अब जैसे मैं अपनी बात करूं अगर, तो राइटिंग का मुझे शौक था, लिखने का, बहुत सारे आर्टिकल छपे, ये उसी का ही रिजल्ट है कि आज मैं यहाँ पे बैठी हूँ। मतलब धीरे धीरे, क्योंकि जब मैंने लिखना शुरू किया, जब हम न्यूज़पेपर्स में भेजते थे, बाल पत्रिकाओं में मैं अपने आर्टिकल्स भेजती थी, तब यूट्यूब का तो नाम ही नहीं था, यूट्यूब था ही नहीं तब। ये तो मेरे देखते ही देखते आया, तो मुझे लगा कि इससे बढ़िया तो कोई और प्लेटफॉर्म हो ही नहीं सकता। तब मैंने यहाँ पे एंटर किया और आज मैं आपके सामने हूँ। तो मतलब आप एक बार शुरू कीजिए, है ना, एक बार शुरू कीजिए और रास्ते और आगे बनते जाएंगे, बनते जाएंगे, पर लगातार चलना है, लगातार करना है और आगे बढ़ते रहना है, तभी फर्क पड़ेगा। जो सफ़र की शुरुआत करते हैं ना, वही मंजिलों को पार करते हैं। एक बार, एक बार चलने का हौसला तो रखिए। ऐसे मुसाफिरों का तो, ऐसे मुसाफिरों का तो रास्ते भी इंतजार करते हैं। और वो ज़िंदगी ही क्या जिसमें नामुमकिन सा कोई सपना ही ना हो। आप कीजिए। देखिए, आए हैं निभाने किरदार ज़मीं पर, कुछ ऐसा कर चले कि ज़माना मिसाल दे। अपना किरदार, अपना करेक्टर जो आप कर रहे हैं, इतनी शिद्दत से निभाइए, इतनी मेहनत से निभाइए ना कि पर्दा भी गिर जाए ना, उसके बाद भी तालियां बजती रहें। मतलब लोग आपको अप्रिशिएट करें कि वाह वाह, मज़ा आ गया, बहुत बढ़िया। कुछ बन के दिखाइए, खुद को साबित कीजिए, खुद को प्रूव कीजिए, बहुत अच्छा लगता है। मतलब अपनी एक अलग पहचान बनती है, एक, एक मन में आता है कि हाँ मैं भी कुछ हूँ, मैंने भी कुछ किया, एक सेंस ऑफ अचीवमेंट होती है ना, वो मिलती है। सेल्फ मेड महिला बनना है ना, तो उसके लिए मैड होना पड़ेगा, मैड। वैसे आप बताएं आप क्या सोचती हैं इस बारे में, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें जो एक बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपको लग रहा है कि हाँ हाँ किसी और के काम भी आ सकता है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय। और हाँ, बहुत सारी शुभकामनाएं।